Hello friend, welcome to my channel. Sleeves design बनाने के लिए हमने ढाई इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लिया है। कपड़े को फोल्ड करके हम इसके किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें इस कपड़े में छोटे छोटे पैटर्न में चूनट बनाना है। तो ये देखिए, इस तरीके से हम चूनट बना लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। तो ये देखिए फ्रेंड, चूनट बनाते हुए चूनट की हमने एक लंबी सी लाइन तैयार कर ली है। किनारे के साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे और सेम साइज़ का हम चूनट की एक और ऐसी design बना लेंगे। तो ये देखिए, हमने चूनट की दो design बना ली है। अब हम आस्तीन का कपड़ा लेंगे। तो ये हमारा आस्तीन का कपड़ा है जिसकी लंबाई हमने साढ़े उन्नीस इंच ली है और चौड़ाई एक साइड से ग्यारह इंच है। तो आपको इसका डबल लेना है क्योंकि हमने कपड़े को फोल्ड किया है। अब ये देखिए, यहाँ पर हम चौड़ाई नापेंगे। आठ इंच की चौड़ाई पे ऐसे टिक लगाएँगे और जहाँ पर हमने टिक लगाया है वहाँ से कपड़े को फोल्ड करके हल्का सा ऐसे कट कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ और यहाँ हमने कट किया है। जहाँ पर हमने कट किया है वहाँ पर हमें चूनट वाले design को ऐसे लगाना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। इस design को आप ब्लाउज के बाजू में भी बना सकती हैं और sleeves के बाजू में भी बना सकती हैं। तो ये देखिए, इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब यहाँ से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और किनारे के साइड में सिलाई चला लेनी है, जिससे हमारा चूनट कपड़े में अच्छे से फिनिशिंग के साथ पैक हो जाएगा। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए, कपड़े को सीधा करने के बाद हमारा चूनट अच्छे से कपड़े में पैक हो गया है। बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरे टिक के ऊपर चूनट को ऐसे लगाएंगे और सिलाई चला लेंगे। जिस तरीके से हमने पहले वाली चूनट की सिलाई की है, बिल्कुल उसी तरीके से ये देखिए दूसरे वाले चूनट की भी हमें सिलाई कर लेनी है। यहाँ से धागे को कट करेंगे, फिर हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। कपड़े को फोल्ड करने के बाद किनारे की साइड से सिलाई चला लेंगे। design बनाने में फ्रेंड बहुत ही मेहनत लगता है, तो प्लीज़ हमारे मेहनत के लिए हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली।
दोनों साइड की चुनट की सिलाई करने के बाद अब हम बीच में से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ आर्मोल का शेप देते हुए आस्तीन की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए ऊपर की साइड में हमने आर्मोल का शेप देते हुए आस्तीन की कटिंग की है। अब जो आपका कलाई का साइज है उसकी चौड़ाई नाप लेते हैं। तो चौड़ाई आपको आठ इंच लेनी है। आठ इंच की चौड़ाई नाप कर यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। कपड़े को अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाते हुए आठ इंच की चौड़ाई पे हम कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। ये देखिए ऐसे हमने कट कर लिया है। अब हम इस कपड़े को ओपन करेंगे। कपड़े को ऐसे ओपन करने के बाद अब हम यहाँ पर सिलाई चलाएंगे। मशीन के धागे को हल्का सा ढीला करके यहाँ बीच में हमें सिलाई चला लेनी है। यहाँ पर हम सिलाई को स्टॉप करते हुए धागे को कट करेंगे और जो हमने सिलाई चलाई है उस धागे को हल्के हाथों से ऐसे घिसते हुए कपड़े में चूनट बना लेंगे। चूनट बनाने के बाद अब हम इस चूनट के ऊपर सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। किनारे के साइड से हल्का सा एक्स्ट्रा कपड़े को भी कट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, चूनट की डिज़ाइन को हमने प्रॉपर शेप में अच्छे से तैयार कर लिया है। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। इस कपड़े की लंबाई पंद्रह इंच है और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े पाँच इंच ली है। कपड़े के पीछे हमने बकरम को चिपकाया है। बीच में से हमने कपड़े को ऐसे फोल्ड किया। यहाँ पर हम तीन इंच की लंबाई नाप कर टिक लगाएंगे। तीन इंच की लंबाई पर टिक लगाने के बाद यहाँ से हल्के से गोल शेप के पैटर्न में ऐसे लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। ऐसे कट करने के बाद बीच में से इसे कट करके दो भागों में ऐसे बांट लेंगे। अब हमें डोरी लेना है तो हमें पांच डोरी की कटिंग कर लेना है, साढ़े तीन तीन इंच की लंबाई नापकर, और डोरी को यहाँ पर ऐसे लगाना है। ये देखिए थोड़ी थोड़ी दूरी पे एक के बाद एक डोरी को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और किनारे के साइड से एक्स्ट्रा डोरी को भी। डिज़ाइन के लंबाई और चौड़ाई के बराबर एक कपड़ा लेंगे। कपड़े के ऊपर डिज़ाइन को ऐसे लगाकर जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। ये देखिए ऐसे आपको सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और किनारे की साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। डिज़ाइन को फोल्ड करके हम सीधा करेंगे। इसके नोकीली सी शेप को प्रॉपर शेप में हमें किसी भी नोकीली चीज़ की सहायता से ऐसे सीधा कर लेना है।
इसे परफेक्ट शेप में बैठाते हुए यहाँ किनारे के साइड में हम सीधी सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमारा जो दूसरा डिज़ाइन है उसे भी तैयार कर लेना है, लेकिन इसमें हम डोरी को नहीं लगाएंगे। ये देखिए, सेम साइज के कपड़े पे ऐसे लगाकर हम सिलाई चला लेंगे। अब हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। किनारे की साइड में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम इन दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, ऐसे सिलाई चलाकर हमें डिज़ाइन को अच्छे से ज्वाइंट कर लेना है। अब हम धागे को कट करेंगे और इस डिज़ाइन में हमें बटन को लगाना है। तो बटन बनाने के लिए हम शर्ट के बटन को ऐसे कपड़े में फोल्ड करेंगे। अब हमें धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक कर देना है। यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। सुई धागा की मदद से सारे डोरी की डिज़ाइन में हमें ऐसे बटन लगा लेना है। तो ये देखिए, हमने बटन लगा लिया है। अब जो हमारा आस्तीन का कपड़ा है उसे हम डिज़ाइन में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, आस्तीन के कपड़े में हमें डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट करना है। यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और सीधी सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद डिज़ाइन को ऐसे फोल्ड करेंगे और जो भी आपका स्लीव्स का साइज है वो साइज का फिटिंग नापते हुए किनारे की साइड से आपको सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए, ऐसे सिलाई चलाकर यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और किनारे के साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो सीधा करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम आपके कमेंट का वेट करेंगे। Thanks for watching my video.